800 स्क्वायर फीट के एरिए के plinth beam में सरिया इस डिजाइन के हिसाब से बंधवाने पर सरिया कितना लग जाता है, जो यहाँ पर बंधा हुआ है plinth beam में। दोस्तों ये ढाई मंजिला घर बनाने के लिए plinth beam का सरिया बंधा हुआ है, ढाई मंजिला घर बनेगा दोस्तों ये। इसका प्लाट का जो साइज़ था वो 20 फीट चौड़ाई थी इसकी प्लाट की, वो 40 फीट लंबाई थी, 800 स्क्वायर फीट का था। इसकी जो plinth beam की जो ड्राइंग है वो कुछ इस प्रकार से है दोस्तों। इसकी आरसीसी टंकी का भी देखेंगे, टंकी का सरिया कितना लगा है दोस्तों। सबसे पहले Beam का देखते हैं, Beam में कितने सरिये बांधे हैं। तीन सरिये तो टॉप पे बांधे बारह एम एम के, तीन सरिये बॉटम में बांधे बारह एम के, छः सरिये आठ एम एम के सरिये की रिंग छः इंच चौड़ाई में और चौदह इंच ऊंचाई में, रिंग की दूरी छः इंच की रखी है दोस्तों। पहले आउटर आउटर के Beam पूरे कास्ट हो जाएंगे, उसके बाद में उसकी कास्टिंग के बाद बीच के Beam कास्ट होंगे दोस्तों। टंकी में जो सरिया बांधे हैं पानी की टंकी में वो दस एम एम आठ एम एम के सरिया बांधे हैं, और Beam में जितने भी सरिया बांधे हैं वो बारह एम एम के छः सरिया बांधे हैं और छः इंच बाई चौदह इंच की रिंग बनाए दोस्तों। बीच के Beam जो बंधे हुए हैं वो यहाँ पर रखे हुए दोस्तों, ये जो आपको दिखाई दे रहा है। तो इसमें सरिया कितना लग गया है Beam में, इसको देखते हैं। इसमें जो सरिया आते हैं एक बंडल में जो सरिया आते हैं वो आठ छड़ सरिया आते हैं बारह एम एम के दोस्तों। पाँच बंडल और एक सरिया लगा है दोस्तों Beam में बारह एम एम का। तो इकतालीस छड़ सरिये लगे इसमें बारह एम एम के बारह मीटर वाले, इकतालीस छड़ का चार सौ छत्तीस किलो वेट हो गया है। और Beam की जो रिंग में सरिये लगे हैं वो आठ एम एम के सरिये लगे हैं दोस्तों। एक बंडल में अट्ठारह छड़ आते हैं तो इसमें बत्तीस छड़ सरिये लगे हैं, एक बंडल और चौदह छड़ सरिये, बत्तीस छड़ का जो वेट हो गया है वो एक सौ इक्यावन किलो हो गया है। तो Beam Beam में जो सरिया लगा है वो पाँच सौ सत्तानवे किलो सरिया लग गया दोस्तों। इसमें टंकी में जो सरिये लगे हैं वो दस एम एम के सरिये लगे हैं, चौदह छड़ एक बंडल और दो छड़, बारह छड़ आते हैं एक बंडल में दोस्तों। तो चौदह छड़ का जो वेट हो गया है वो एक सौ तीन किलो हो गया है। और आठ एम एम के जो सरिये लगे इसमें वो बारह छड़ सरिये लगे दोस्तों। बारह छड़ का जो वेट हो गया है वो छप्पन किलो वेट हो गया है। तो टंकी टंकी में जो सरिया लगा है वो एक सौ उनसाठ किलो सरिया लगा है। और plinth beam में जो सरिया लगा है वो पाँच सौ सत्तासी किलो सरिया लगा है दोस्तों। टोटल कंप्लीट जो सरिया लगा है इसमें वो सात सौ सैंतालीस किलो सरिया लग गया दोस्तों। इसमें इसमें सरिया बांध देने के तार लग गए हैं बारह किलो के लगभग। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।